महराश्च्र से हैं उल्हास जी स्वागत है आपका नमस्कार सर जैहिन स्वागत भाई आपका मैं उसजी ना पून किया लेकिन अधूर ही बात हो गएये जोचिन प्राबलेम है जी के एक सो मेरा जाख बनके रहता ही है और प्रेट सातने होता राप घ्ट अपने होता और नीजेट आपका तर आव आता है इकना मन आता है और दूसरी बात है मेरी मेरिफ क्लेव पोर पूरा बदिर रहते पार, चलना नहीं होता, इसके लिए मैंने आप से टीया गोन जैतों नम्मक बुलाया हूँ, खारा हूँ, और मेरे को चीकेर भी दिया है, वो भी खारा और टीकेर भी बेज़ए आए भी, तो टीकेर आप मत को खाओ करकि चीवी को बताते हैं, उन्होंने टीकेर खाने को भी बोला है, यसकेर खाने को भी बोला है, और पीकेर पेट के लिए भी दिया है, तो पीकेर आने का यह भी, कैसा खाना क्या करना है, तबियत कैसी है, आपने शुरू कर दिया क्या, हाँ, चालू कर गया हैं सब, कुछ फायदा शुरू हो गया, कब से खा र तो मेरे को तोड़ा दर्द बढ़ गया है ठीक है ठीक है ठीक है हाँ दर्द जो बढ़ गया है उसके लिए पांच दिन तक दर्द की दवा खा लें इसके साथ ही और ये तीनों दवाएं एक साथ ना खाएं एसकेर टीकेर और गॉंसिया एक वक्त में एसकेर खाएं एक वक्त में टीकेर खाएं एक वक्त में गॉंसिया खाएं गॉंसिया आधा गिराम खाते हैं और पांच दिन दर्द की दवा साथ में जरूर लें पीकेर आप ले रहे हैं तो पीकेर आपके पेट के सिस्टम को अच् उठाना बिल्कुल मना है आपका western toilet ऐसा कुर्सी वाला शोचाले यूज करें भगवान से मदद मागें जितना कुछ आपके पास है दवाव में यही सब खतम होने से पहले आपको तंदुरुस करने की ताकत रखता है MP से है रौशन जोगी जी स्वागत है आपका नमस्कार सर्थ में इस स्टेट में एक साइड मेरो को तक्रिक हो ती है कौन सी साइड है यह दाय में साइड होती है सीद्धिक है यहां नीचे की तरफ है हाँ नीचे कवर के बाजी हो नीचे इपर थे है बाए साइड होती ही मेहने वार करीबन हो गया है अच्छा यह दर्द कभी कमर की तरफ भी जाता पेट से यहां पानी पीजे रोजाना धाई या तीन लीटर दो तीन बोतले भरके रखने अंदाजा भी रहेगा कि आपने कितना पानी प्याई यह तीन लीटर पानी यह तीन लीटर पीजे हो सकता है बगएर दवा के यह ठीक हो जाए पानी गरम पीएंगे तो और भी फायदा करता है और अगर फिर भी फायदा नहों तो सौफ धनिया सौफ, धनिया और मेथी का दाना ये तीन चीज़े सौ सो ग्राम लेकर इसका प्चूलन बनाके रख लें और एक चुटकी, एक आता नमक जैतून, ये नमकीन नहीं होता स्वाद में तो इसकी पहचानी है कि ये दिक्ता नमक जैसा है लेकि स्वाद में नमकीन नहीं होता एक चुटकी नमक जैतून, एक गिलास पानी मिलाएं इस पानी से इन तीन चीज़ों का सफूफ, धनिया और मेथी का दाने का पौडर एक चमच खाके दिन में एक बार या दो बार पानी पी लिया करें, आपको फाइदा होना मुमकिन है जो जो बहतर सलाती आप तक पहुंचा दिया हकीम साहब ने इन उसका अपनाई और फायदा उठाई है जिन कॉलर्स को कॉल कारेकरम में नहीं लग पाता है, वो हमारे हल्प लाइन नमबर पे कॉन्टाट कर सकते हैं अतिया हफ जो की एक ब्रैंडिट कंपनी है, 500 से भी जादा फ्रेंचाइजिस की देश भर में हैं जिसके फाउंटर, प्रमोटर, रिसर्चर हैं हकीम सुलिमान खान साहब जो लाइव आप सभी के साथ जुड़े होए हैं अपना कीमती वक्त निकालके आप सभी के खिद्मत में हाजिर हैं हकीम साहब तो बस आपको ये मौका नहीं छोड़ना है, कारक्रम लाइव है लाइव आप लोग हकीम साहब से बात कर सकते हैं इन नमबर्स पर कॉंटाक करके जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन्स पर हैं हकीम साहब आप जितने गौन बताते हैं चाहे वो मौरिंगा हो चिलगौजा हो जामुन हो ये गौन सिया हो अगर हम इने एक खाली पेट लेते हैं तो ये जादा फाइदे मन्द होते हैं या फिर खाना खाने के बाद इनका असर और अच्छा होता है सबकी अलग-अलग माहियत थे कैसे थे गौन सिया खाने के बाद लेना बहतर है कुछ दवाईयों के असरात जब फाइदा करते हैं ज़्यादा जब हमारे पेट में पहले से कुछ खुराक जा चुकी हो कुछ दवाईयां ऐसी हैं जिनको खाली पेट लेने में फाइदा ज़्यादा होता है तो मैं जब भी कोई निश्खा बताता हूँ उन्हें बताता हूँ कि आप खाली पेट ले या खाने के बाद ले उसी तौर पर लेने से जिस तरह से आपको कोई हकीम बताता है या डॉक्टर बताता है उसी परकार लेने से आपको ज़्यादा मुमकिन है बिहार से हैं दिनेश व्यादव जी स्वागत है आपका नमस्कार सर मैं अभी देख रहा हूं साब ना में देख रहा हूं हकीम साहब को जी बात कर लीजिए सर से बताईए, सवाल करें नमस्कार जी, हजिन साव जी जाहिल स्वागत है भाई आपका मैं मार्यपुरा जिला बिहार से बोल रहा हूं जी-जी, फिर्माई मेरी मेसेज को, मेरी लड़के को दोनों को पढ़ता नहीं है लेटिंग में, लेटिंग ताइम से जाता नहीं है दो दिन, तीन दिन ते एक बार जाता है ठीक देखिए बिहार वालों ये रोग देखने में बहुत मामूली लगता है अगर लेटिन की समझ से किसी को हो तो देखने में अदमी सोचता है कि लेटिन ही तो नहीं हुई और क्या अब नहीं तो कल हो जाएगी, परसों हो जाएगी लेकिन ये रोग की बीमारियों की शुरुवात है तो इसके लिए दोनों के लिए एक नुस्खा जो बहुत काम्याब बहुत अनुभवी और बहुत पिर्चलित है अच्छे घरों में तो इन उसका बनाके घर में रखते हैं तो लिख लें आप और फाइदा उठाएँ देखिए सौफ और सौट और जीरा तीन चीजें आपके किचन में मौजूद होती ही है हर ग्रेहनी के घर में ये होता ही है जो मैं बता रहा हूँ सौफ सौट और जीरा अजवाइन धनिया और मेथी का दाना ये किचन में मिलते ही है तो ये छे चीजें लीज़े एक बार और बोल देता हूँ कभी आप लिखने से रह गए हो सौफ सौट जीरा अजवाइन धनिया और मेथी का दाना इन छे चीजों को सो सो ग्राम लेकर पॉडर बना ले, चूरन बनाकर रख ले, अब एक चीज है जो असली लेनी है, वो नकली भी मिलती है, उसको कहते है नमक जैतून, ये नमक जैतून दुनिया का एक विशेश नमक है, जो देखने में नमक जैसा लगता है, और स्वाद में नमकीन नहीं होता है, लेकिन ये दुनिया का सबसे विशेश नमक है, एक चुटकी ये ले, ये नमक जैतून भी आप ले लें, सो ग्राम अलग रखें, मिलाएं नहीं, और एक चुटकी यतना आया, एक या दो गिलास पाने मिला कर, ये च्छे चीजों का चूरन एक चम्मस खाकर पाने पी लें, देखिए ये नुसका आपके पूरे सिस्टम को अच्छा करता है पेट के, अगर खब्ज है तो उसको तोल देता है, अगर वरम है, स्वैलिंग हो जाती है, तो उसको अच्छा करता है, अगर लीवर सही काम नहीं करना, उसकी वज़े से ये तकलीफ है तो उसको दूरुस करता है, अगर किट्नी में इंफेक्शन है, या पेट में इंफेक्शन है, तो ये उसको भी ठीक करता है, फिर आपका हाजमा, एसिडिटी, कब्स, बावसीर, इन सब रोगों को एक साथ आपसे दूर करता है, ये दुनिया का एक अच्छा नुसका कहलात हैं, तो उसके लिए आप हेलप लाइन नंबर पर को अन्ताइक कर सकते हैं, नेक्स्ट कॉलर है, सकसेना जी हमारे साथ, स्वागत है आपका, नमस्कार जी, नमस्कार सर, कहो समाते हैं, आदाब जैहिंट, स्वागत वायाब, मेरी एज एटी के कही हो रही है, और पैंक्रियास में मेरे को पत्री बताई है, हलो, जी जी, और हम इस एज में वो कहते हैं, इसका आपरेशन कलावा कोई है, इसको निकाल देंगे, तो वो हम नहीं चाहते हैं, अगर दर्द अभी तक हुआ नहीं है, जब से है, तो अब क्या करें, समझ में नहीं आता कभी दर्द होगा, तो क्या होगा, कैचे बहुत तेज दर्द होता है, कितना बड़ी बताई है पत्री, पांच एम एम की भूली उन्हों नहीं है, ठीकिर, हो देखिए, कोशिश कर लीजे, एक नुस्खा पांच दिल लें, पत्री अभी छोटी है, शायद निकल जाए, बड़ी पत्री निकलना मुश्किल होता है, तो एक नुस्खा आप नोट कर ले, और वो नुस्खा ये है कि असली जैटून का सिर्का और असली जैटून का तेल, तो दीकि नकली की भरमार है, जहां से देंगे वो नकली दे देंगे, आप तो पहचान नी पाएंगे, तो असली लेना जरूरी है, असली जैटून का सिर्का, असली जैटून का तेल, तीन चम्मज जैटून का सिर्का, तीन चम्मज जैटून का तेल, दो गिलास पानी में म झिहार मूँ बस एखुराक और यह खुराक आप सिर्फ पांच दिन तक ले सकते हैं अगर उस पत्री को निकलना होगा तो किसी भी दिन निकल सकती है एक दिन में भी निकल सकती पांच दिन में भी आप इसे कोशिश करने है नहीं तो फिर आखरी इलाज तो अपकरेशन ही होत नमस्कार सर, जी मैं मानसिक रूप से घर से थूँ, मानसिक परिशानी से, जी हाँ, तीस साल पहले मेरी मातराम का हाट फैल हो गया था, जब से नेंड और भूप्ती पर रहसानी है, एज कितनी आपकी, इन के आउन बार्द, मानसिक रूप से पीडित हैं, लेकिन समझदार होते हैं आप, बहुत ठहराव है आपकी बातचीत में, मानसिक रूपी इतने ठहराव से बात नहीं करते हैं, पढ़े लिखे भी हैं आप, समझदार भी हैं, और आपका रूप ठीक हो सकता है, तो याद रखें कि दो चीज़ें, बलकर तीन चीज़ें मैं बता रहा हूँ, वो आप ले, खशखाश आपके किचन में होती है, खशखाश, सो दो सो ग्राम खशखाश, जितनी खशखाश लें उतना ही धनिया उतनी ही सौफ, खशखाश, धनिया और सौफ, सो सो ग्राम ले लें, तीन सो ग्राम हो जाएगी, इसको साफ सूफ करें, और इसका बारीक पॉडर है, यानि चूरन बना के रख लें, खशखाश, धनिया और सौफ, और इसका एक चमश सुबह खाली पेट, खालिया करें, और एक आदा है नमक जैतून, ये असली लेना है, नकली सेट परसेंट मिलता है, ये सौफ में नमकीन नहीं होता, ये इसकी पहचान है, और देखने में बिलकुल नमक जैसा लगता है, तो ये मांसिक रोगियों के लिए भी बहुत फाइदे मन हैं, एक पानी से ये जो तीन चीज़ों का पौडर, खशखाश, धनिया और सौफ, चमच भर के खाएं, चाहें तो इसमें आप अपनी पसंद के शक्कर भी मिला सकते हैं, मीठा भी कर सकते हैं, सो ग्राम शक्कर भी मिला लें, तो कोई बुराई नहीं है, अगर शूगर नहीं है तो एक चमच भर के खाएं, खाली पेट और ये पानी पी लें, नमक जैतून असली जरूर लें, नकली बहुत मिलता है, पानी मिला के इस से खाया करें, दिन दो बार, एक तो सुबह को और एक रात को सोते समय हैं, आपकी ये सारी परिशानी में फाइदा होना मुम्किन है, बन जी, हलो, अरे बनारस बोल रहे है, जोगेंद परसाशी, अपीप साथ से बात करें, जी बात हो रही है, बनारस वालों, आपका बहुत स्वागत, जैहिन बनारस वालों के लिए, सलाम हूं, जी जी, आप बोलते रही हैं, आपकी आवाज आ रही है, कब मगाये हैं, कितने दिन से खाय रहे हैं, कितना फाइदा है, खायदा तो है, अराम है, बहुत आराप, संगरा इना भी खाए है तो अराम है भहुत अराम है तिर भाह थीक लगुझा नौअ ऑशे वने भुत English दभा खाए है जाज आए है से अमाराई कciplत्रम करिस्य तुप मरेब दर्द है तो जो दवा मंगा है हम तो खा रहे हैं वाइट को मंगाना है थोड़ा सा उसके लिए भी यह सोच रहा है कि मंगा दें तो ये इसके लिए ये दवा चलेगा। ये जो तिनो दवा जो मंघाए हैं। उसके लिए चलेगा ये दवा जो है। उसको भी कमर में तख्लीक से बहुत जादा जो है। विसके बार्डूलाइ Τिस के भी indigकत है। जो है इस तरह का अजो है। ठीक ही ठीक है जे और देखिए बनारस वालों आप बहुत समझदार हैं और क्या इलाज नहीं किया अपने चांच क्या नहीं कराई और देखिए भगवार ने जो फाइदा दिया जिस दवा से उसमें मेरा मश्वरा शामिल था फाइदा भगवार नहीं दिया अब ये निस्ख को आप लिख कर समझ कर रखें अपने पास क्योंकि आप ऐसी जगा पर हैं जहां बहुत पुजा पाट और दीन-दारी और जहां पर इतनी सब जदादाए ये होती वहाँ पर रोगी भी बहुत होते है और रोगी आते हैं अपने दूर दरास से अपने वहाँ धर्शन करने तो ये नुस्खा आपने यूस किया, पंदर दिन में फाइदा नजर आया, सेम नुस्खा आप अपनी पत्नी महतरमा को भी दे सकते हैं, और मैं तो चाहूँगा देखो, इतनी जिम्मेदारी समाल लें आप, बनारस की, कि बनारस में कोई, इन रोगों से पीडित आद्बी न दुनिया के विशेश नुस्खे हैं, जो हमारे घरों से दूर थे, मैंने कोशिश की कि मैं आपके घर तक पहुचा पाया, मैं हर घर तक नहीं पहुच सकता, तो मैं, तमाम लोगों से जो, जिन के घर तक मैं पहुचा हूँ, और जिन लोगों ने मेरे मश्वरे से फाइदा उठाया है, मैं उनसे निवेदन करता रहा हूँ और करता रहूँगा कि इन नस्खों को आप अपने आगे वाले घरों तक पहुचा दें, इतनी तकलीफ में हैं लोग, जिस तकलीफ में आप थे या आपकी पत्नी हैं, ये घर-घर की तकलीफ है, घर-घर तक इन नस्खे खिलाएए, और सिर्का भी उन्हें खिलाएंगे तो उनको डाइबटीज में भी फाइदा मुम्किन है।